दोस्तों JKSSB Forester और JKP Constable की जो हमने सीरीज स्टार्ट की है Indian Geography की, तो एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं आज के इस एपिसोड में। यहाँ पे हम आज Indian Geography का नेक्स्ट पार्ट करने जा रहे हैं। कल हमने फिजिकल Geography की थी, तो आज हम अब Indian Geography करेंगे और Indian Geography के कुछ MCQs करेंगे। आज हमारा टॉपिक यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये बेसिक टॉपिक्स हैं। Majority of the students in topics को इग्नोर करते हैं और इन्हीं टॉपिक्स से फिर ऐसे ऐसे क्वेश्चंस, बेसिक क्वेश्चंस आ जाते हैं जो बच्चे नहीं कर पाते हैं। तो पहली बात तो ये कि यार अभी अभी हमने JKSSB Forester के लिए, forester और JKP Constable के लिए हमने कोर्सेज लॉन्च किए हैं, MCQ courses, PDF MCQ courses, ठीक है, और नोट्स हमने शेयर किए हैं अपने मोबाइल एप्लीकेशन पे, वो आप ऐप देख सकते हैं, ऐप का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अब आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं। देखिए ये बता रहा है कि भाई if it is 10 AM according to the Indian Standard Time, then what would be the local time at Shillong on 92 degree east longitude? देखो यार ये क्वेश्चन ना काफी जबरदस्त और काफी कंसेप्चुअल है, ठीक है। इसके लिए आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। इसके लिए आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज्यादा जरूरी है। सो डिस्कस करते हैं इसका आंसर। सो यार बेसिकली देखो होता क्या है कि जो आप जानते हैं कि हमारा हमारा इंडिया है, यहाँ पे देखिए मैंने कुछ डिटेल्स इसकी शेयर की हैं। सबसे पहले हम लॉन्गिट्यूड, टाइम जोन और लोकल टाइम को हम जो है वो थोड़ा सा समझते हैं। देखो यार जो लॉन्गिट्यूड होता है हमारा, लॉन्गिट्यूड और time calculation, let me just longitude and time calculation. So longitude और टाइम कैलकुलेशन क्या होता है? देखो यार आपको पता है कि हमारी जो पूरी अर्थ है, हमारी अर्थ को, पूरी अर्थ को कितनी डिग्रीज में बांट दिया गया है? 360 डिग्रीज में बांट दिया गया है, ठीक है। 360 डिग्री में बांट दिया गया है पूरी अर्थ को 360 डिग्री में। किसके? 30, 360 डिग्री ऑफ लॉन्गिट्यूड्स, ठीक है। ये जो वर्टिकल लाइंस है ना हमारी अर्थ की दोस्तों, इनको हम बोलते हैं लॉन्गिट्यूड। और जो हॉरिजॉन्टल लाइंस इस तरह से है हमारी, अब आप ग्लोब देखोगे या मैप देखोगे तो हॉरिजॉन्टल लाइन को हम क्या बोलते हैं? लैटिट्यूड बोलते हैं। याद रखिएगा काफी बेसिक टर्म्स है, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि each degree of longitude corresponds to time difference of 4 minutes because Earth rotates uh, 360 degree in 24 hours. देखो 24 घंटे में हमारी अर्थ एक डिग्री रोटेट करती है। मतलब ये ये चीज तो भाई आपको पता है कि हमारी जो अर्थ है अपने एक्सिस पे, अपने एक्सिस पे जो है वो ये क्या करती है, रोटेट करती है, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि भाई होता क्या है कि भाई Twenty one degree is equal to four minute. तो चार मिनट में ये आगे यहाँ से यहाँ तक, मतलब ये चार मिनट, चार मिनट, और यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना है, वन डिग्री है, वन डिग्री है। बोलता है कि ये अर्थ हमारी चार मिनट में एक डिग्री रोटेट करती है। वो कैसे ये बता रहा है, बोलता है, ये बोल रहा है कि अर्थ रोटेट 360 डिग्री, मतलब 24 आवर्स में, 24 आवर्स में हमारी अर्थ कितना, 24 आवर्स में हमारी अर्थ कितना 360 डिग्री रोटेट करती है, ठीक है। तो इससे यहाँ पे आप ये अंदाजा लगा सकते हो कि भाई 12 घंटे में कितना रोटेट करेगी, इसका हाफ करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 180 डिग्री। दैट मीन्स एक पूरे दिन में हमारी अर्थ जो है वो एक, क्योंकि एक दिन में 12 घंटे होते हैं, पूरे दिन में हमारी अर्थ कितना 180 डिग्री, 180 डिग्री जो है वो रोटेट करती है। अब ये बोल रहा है कि भाई एक डिग्री जो है वो चार मिनट में, चार मिनट में ये एक डिग्री रोटेट करती है। Prime meridian zero longitude in Greenwich London is used as reference of Greenwich mean time, ठीक है। उसके बाद दूसरा है Indian Standard Time IST। The time zone for India is Indian Standard Time which is UTC 5.30, ठीक है। तो Indian Standard Time का जो टाइम जोन है हमारा यूटीसी, ये आप याद रखिएगा, ये थोड़ी फैक्चुअल टर्म्स है, इनको याद रखिएगा। Indian Standard Time को हम किसके बेस पे कैलकुलेट करते हैं, 82 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड, ठीक है। अब आपको ये चीज पता है कि भाई ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। ईस्ट लॉन्गिट्यूड का मतलब ये हुआ कि भाई ईस्ट से कितना, ईस्ट से कितना यहां तक, ये देखिए 82 डिग्री, तो 82 डिग्री जो Indian Standard Time है हमारा वो कैलकुलेट किया जाता है इस 82 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड से, passing through the Mirzapur, Mirzapur India से। इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड मेरिडियन Of India. तो स्टैंडर्ड मेरिडियन आप याद रखिएगा, मोटा मोटा क्या होता है कि स्टैंडर्ड मेरिडियन होता है 82 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड, जिससे हम क्या करते हैं, कैलकुलेट करते हैं हमारे, हमारे जो हमारा जो स्टैंडर्ड टाइम है उसको हम कैलकुलेट करते हैं। अब जो क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था शिलोंग, बोलता है शिलोंग जो है वो 92 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड में लोकेट करता है। अब आपको पता है कि भाई शिलोंग जो है वो हमारा शिलोंग हमारा नॉर्थ ईस्ट स्टेट में आता है, ठीक है, मेघालय के आ, हमारी आ, जो है वो आ, हाँ नॉर्थ ईस्ट में आता है हमारा शिलोंग। और शिलोंग में ये बता रहा है कि ये वो शिलोंग हमारा कितना आता है, 92 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड में लाई करता है। बोलता है सिंस Indian Standard Time का 82 डिग्री ईस्ट है तो हमें कैलकुलेट करना है टाइम डिफरेंस, क्योंकि 92 डिग्री और 82 डिग्री 82.5 डिग्री ईस्ट के बीच में बीच का टाइम डिफरेंस। अगर आपको समझ नहीं आता मैं आपको सिंपल तौर से समझाना चाहता हूं। देखो हमारा जो टाइम, जो हमारा Indian Standard Time है, उसको उसको कैलकुलेट किया जाता है कहां से, 82.5 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड से। ये लॉन्गिट्यूड इस तरह से है, ये आ गया ईस्ट, ये आ गया वेस्ट, ये आ गया नॉर्थ, ये आ गया साउथ। ईस्ट लॉन्गिट्यूड से 82 डिग्री, यहां पे देखिए ईस्ट ऐसे 82 डिग्री जो है वो यहां से हमारा टाइम कैलकुलेट किया जाता है। इसको हम क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड मेरिडियन। अब बोलता है कि लेकिन जो ये शिलोंग है, शिलोंग कहाँ पे लाई करता है, मतलब मान लो यहाँ पे 82 डिग्री है लेकिन शिलोंग यहाँ पे लाई कर रहा है। इस 82 डिग्री और 92 शिलोंग के बीच में कितना डिफरेंस है, यहाँ पे देखिए हमें डिफरेंस कैलकुलेट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए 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 यहाँ पे जो डिफरेंस इन शिलोंग है, ठीक है, यहाँ पे देखिए स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेनेशन यहाँ पे, हाँ डिफरेंस इन लॉन्गिट्यूड, देखो लॉन्गिट्यूड में डिफरेंस क्या है, तो यहाँ पे देखिए आप 92 डिग्री ईस्ट, यहाँ पे आपको ये चीज मैंने बता दी कि भाई ये लॉन्गिट्यूड का लॉन्गिट्यूड का 92 डिग्री ईस्ट, ये लॉन्गिट्यूड ईस्ट शिलोंग का है, ठीक है। और स्टैंडर्ड मेरिडियन हमारे इंडिया का कितना है, 82 डिग्री, 82.5 डिग्री ईस्ट। अब हम क्या काम करेंगे, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो 9.5 डिग्री ईस्टवर्ड, 9.5 डिग्री ईस्टवर्ड ये हमारा निकल के आता है। अब हम इसको कैसे करेंगे, ये काफी टेक्निकल क्वेश्चन है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट भी है। अब हम क्या काम करते हैं कि भाई 9.5 डिग्रीज के लिए हम क्या काम करेंगे, एक डिग्री में हमारी अर्थ, वन डिग्री पे हमारी अर्थ चार मिनट में रोटेट करती है। अब 9.5 डिग्री में कितना रोटेट करेगी, तो फोर, इससे हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा 38 मिनट्स के बराबर आ जाता है। इसको कैलकुलेट करके 9.45 इंटू फोर ये हमारा हो जाता है 38, 38 के बराबर, ठीक है। शिलोंग जो है वो हमारी Indian Indian standard it is ahead of 38 minutes. तो इससे यहाँ पे हमारी कैलकुलेशन पता चल गई कि भाई साहब जो शिलोंग है वो हमारे इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन जो हमारा आईएसटी है वो कितने मिनट आगे है हमारे टाइम से, वो 38 डिग्री। और ये चीज आपको पता होगी कि हमारे इंडिया में एक ही आईएसटी फॉलो किया जाता है। रशिया में आठ से दस से ज्यादा के स्टैंडर्ड टाइम्स जो है वो time zones, not standard time, time zones जो है वो रखे गए हैं और वहां पे अलग अलग टाइम जोन्स जो है वो कैलकुलेट होते हैं। अब यहाँ पे जो है वो मान लीजिए अगर शिलोंग में अगर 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 ten ten zero zero A M है तो इसका मतलब ये हुआ कि ten thirty eight A M पूरे इंडिया में जो है वो ten thirty eight A M हमारे पूरे इंडिया में टाइम होगा। तो आई होप ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट अब Which one of the following cities is closest to the Indian Standard Time meridian? कौन सी ऐसी कौन सी ऐसी स्टेट है, कौन सी ऐसी सिटी है जो Indian Standard Time मेरिडियन के क्लोजेस्ट है? पहला ऑप्शन है आपका रेवा, दूसरा ऑप्शन है सागर, तीसरा उज्जैन और चौथा है होशंगाबाद। देखो यार देखो यार क्या होता है कि Indian Standard Time मेरिडियन हमारा आपको पता है कि भाई 82 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड है हमारे Indian Standard Time का, ठीक है, जो पास करता है हमारे कहां से, मिर्जापुर से। ये फैक्ट आपको पता होना चाहिए, इलाहाबाद प्रयागराज में यूपी से। अब बोलता है कि जो सिटी इसके क्लोजेस्ट होगी वो वहां पे कौन कौन सी होगी। देखो रेवा होगी 81.3 डिग्री ईस्ट पे, सागर होगा आपका 78.7 डिग्री ईस्ट पे, उज्जैन होगा आपका 75.7 डिग्री ईस्ट, होशंगाबाद होगा आपका 77.7 ईस्ट लॉन्गिट्यूड पे। बोलता है कि अब इनमें से क्लोजेस्ट कितनी होगी, क्लोजेस्ट आपका रेवा जो सिटी है वो होगी 82.5 डिग्री ईस्ट मेरिडियन पे जो है वो लाई करेगी, ठीक है। How many hours, question number next है आपका, how many hours how many hours of time difference will be there between most modern villages of Gujarat and most eastern villages of Arunachal Pradesh Walong. बोलता है कि टाइम डिफरेंस कितना होगा, बोलता है कि ईस्ट, हमारे ईस्ट और वेस्ट इंडिया में, वेस्ट में हमारा गुजरात है और ईस्ट में हमारा अरुणाचल प्रदेश है। ईस्टर्न मोस्ट पार्ट हमारे इंडिया का अरुणाचल प्रदेश है और वेस्टर्न मोस्ट हमारे इंडिया का गुजरात है। बोल रहा है कि टाइम डिफरेंस कितना होगा, कितना होगा यहाँ पे, ये भी एक अच्छा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, तो इसको भी हम यहाँ पे जो है वो करने की कोशिश करेंगे। देखो यार बोलता है कि टाइम डिफरेंस जो है वो आ, वो किस पे, लॉन्गिट्यूडनल डिफरेंस पे, लॉन्गिट्यूड पे डिपेंड करेगा, ठीक है। अब आपको पता है, अब आपको पता है कि Indian Standard Time जो है वो कितना है, 82.5 डिग्री ईस्ट पे है, इस सेट उसको सेट कर दिया गया है, 82.5 डिग्री ईस्ट पे उसको सेट कर दिया गया, विच अप्लाइज यूनिफॉर्मली। अब देखो हमारे Indian Standard Time पूरे इंडिया भारत की अगर हम बात करें तो पूरे भारत में एक ही टाइम जो है वो फॉलो किया जाता है। मतलब आप अभी कश्मीर में हो तो भाई वही टाइम जम्मू में होगा, वही टाइम दिल्ली में होगा, वही टाइम बेंगलोर में होगा, एक ही जगह हर एक जगह जो है वो टाइम सेम होगा। अब बोलता है कि मोस्ट वेस्टर्न विलेज, अब मोस्ट वेस्टर्न विलेज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कभी भी पूछ सकता है और पूछा जाता है ऐसा क्वेश्चन। देखो ये near the western edge of India, तो वेस्टर्न जो हमारा वेस्ट मोस्ट पार्ट है हमारे इंडिया का गुजरात, तो गुहार मोटी, गुहार मोती जो है वो वेस्टर्न मोस्ट गुजरात का जो है वो गांव है, ये हमारे वेस्टर्न मोस्ट विलेज है गुजरात स्टेट में, और 68.68 डिग्री लॉन्गिट्यूड है ये हमारी इसका, ठीक है। बोलता है ईस्टर्न मोस्ट विलेज कौन है, अरुणाचल प्रदेश का वेलोंग, ठीक है, याद रखिएगा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं वेलोंग। वेलोंग अरुणाचल प्रदेश में located at 97 degree east longitude. ये आपका देखो गुजरात का जो गोहार मोटी है 68 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड पे है, और जो हमारा जो हमारा अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश है वो 97 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड पे है, ठीक है, ये चीज है। उसके बाद calculation of time difference, every 15 degree of longitude corresponds to 1 hour time difference. देखो हर एक 15 मतलब ये है, मतलब आप ये समझो ये आ गया 15 डिग्री, ये आ गया 15 डिग्री लॉन्गिट्यूड, ये आ गई एक location, location A, location B और लोकेशन सी, तीनों लोकेशन के बीच में यहाँ पे देखो इसके इन दो के बीच में 15 डिग्री है, इन दो के बीच में 15 डिग्री है, और इनका बोल रहा है कि भाई एक आवर का, एक घंटे का टाइम डिफरेंस जो है वो इसके बीच में होता है, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल डिफरेंस अगर हम बात करें, बोलता है गोहार मोटी में 68 डिग्री होता है और वेलोंग में 97 डिग्री होता है, विच इज अबाउट, अब देखो 97 से जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं 68, वो हमारा किसके बराबर हो जाता है, 29 डिग्री ईस्ट के बराबर हो जाता है। तो इसको फाइंड करने के लिए यहाँ पे हमने ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, अब 29 डिग्री 29 को हम जब 4 से मल्टीप्लाई करेंगे वो हमारा अप्रोक्सीमेटली 29.15 डिग्री को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये अप्रोक्सीमेटली हमारा किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा किसके बराबर, 2 आवर्स के बराबर हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो याद रखिएगा 2 घंटे का टाइम डिफरेंस होगा, मतलब ये कि अरुणाचल प्रदेश में जो गांव होगा और गोहार मोटी जो गुजरात में है, उन दोनों विलेजेस के बीच में टाइम डिफरेंस होगा 2 आवर्स का, ठीक है। मान लो अगर अगर अरुणाचल प्रदेश में 10 बज रहे होंगे तो दस टेन ए एम हो रहा होगा, तो गुजरात में twelve A M, twelve P M हो रहा होगा। तो ये 2 घंटे का टाइम डिफरेंस होगा इसमें। लेकिन अब ये प्रॉब्लम है कि हमारे इंडिया में जो जो टाइम है वो भाई वो एक ही फॉलो किया जाता है, Indian Standard Time, ठीक है। तो despite this solar difference India follow single time zone. यही चीज मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं आपको, यही चीज मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। इसमें कोई शक नहीं है कि भाई ईस्टर्न मोस्ट और वेस्टर्न मोस्ट विलेजेस के बीच में 2 घंटे का टाइम डिफरेंस है, लेकिन स्टिल हमारे इंडिया में एक ही आईएसटी फॉलो होता है। तो अब मान लो यहाँ पे सोलर डिफरेंस की वजह से मान लो अगर अगर ईस्टर्न मोस्ट पार्ट में ईस्टर्न मोस्ट पार्ट में अभी सुबह के 8 बजे हैं और यहाँ पे वेस्टर्न जो गुजरात है वहां पे 10 बजे हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि भाई यहाँ पे 800 AM यहाँ भी होगा और 800 AM यहाँ भी होगा। रीजन क्या है उसके पीछे, एक ही सिंगल Indian Standard Time जो है वो फॉलो किया जाता है इंडिया में, तो आई होप ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। Now next question is, when there is midnight in Indian Standard Meridian, places place observe 6 AM, the meridian on which the said place is located at. तो भाई अगर मान लो हमारे इंडिया में इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन के हिसाब से अगर सुबह के 6 बजे है, 6 AM, तो meridian will be at what place, ठीक है। तो अगर ये 6 बजे हैं, ठीक है, 6 बजे हैं, तो ये मेरिडियन होगा कहाँ पे, किस जगह पे होगा, किस डिग्री पे। देखो आपको सबसे पहली बात तो बता दूं, यहां से आपका शुरू हो जाता है, ठीक है। मान लो अगर बारह, ट्वेल्व ए एम से स्टार्ट किया है हमारी अर्थ ने रोटेट करना, ट्वेल्व ए एम से, और ये चीज बता रहा है कि भाई एक मिनट में, एक मिनट में कितना होता है, फोर, सॉरी माफ कीजिएगा, एक डिग्री चार मिनट में, चार मिनट में जो है वो कितना रोटेट करती है हमारी अर्थ। तो इसका मतलब ये हुआ कि दो मिनट में हमारी अर्थ कितना एट, दो डिग्री कितना एट मिनट में होगी, ठीक है। लाइक वाइज चार डिग्री कितने मिनट होगी, सिक्सटीन मिनट में, ठीक है। अ, तो मतलब ये हुआ कि पंद्रह मिनट में कितना है ये, पंद्रह डिग्री कितने, साठ मिनट में। मतलब ये हुआ कि एक घंटे में कितना फिफ्टीन डिग्री ये रोटेट करेगी। अब मान लो बारह बजे हैं, बारह बजे हैं, ट्वेल्व ए एम से लेकर सिक्स ए एम के बीच में कितना रोटेट की है हमारी अर्थ, बारह से लेकर छह बजे के बीच में, बारह एक दो तीन चार पांच, बारह एक दो तीन चार पांच, तो यहां पे आप देखो कितने आवर्स हो गए हैं, छह आवर्स हो गए, सिक्स आवर्स, सिक्स आवर्स मतलब पंद्रह चिके नब्बे, तो ये कितना जो है वो कितना यहाँ पे रोटेट की होगी हमारी earth, which is equal to ninety degree, ठीक है, नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी डिग्री। अब इसको हम ऊपर वाले से कैलकुलेट करते हैं, नाइन्टी डिग्री यहां से रोटेट की होगी। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि हमारा जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है वो कितना है, मैं एक बार आपको रिवाइंड करा देता हूं। यहाँ पे आप देखिए वो है हमारा सिक्स, जो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन है वो कितना मैंने आपको बताया एटी टू पॉइंट फाइव डिग्री है। अब यहाँ पे समझने की क्या चीज है आपको, देखो 82.5 डिग्री ईस्ट है हमारा Indian standard time, Indian standard time का मतलब आईएसटी मेरिडियन हमारे इंडिया का। अब बीएससी से आप 82 प्लस 90 करते हो आप, कितना हो जाता है ये, ये हो जाता है फाइव टू ये हो गया नाइन प्लस एट कितना होता है, one hundred seventy, one hundred seventy two point five, ये हो जाएगा वन हंड्रेड सेवेंटी टू डिग्री। तो फाइव क्या हुआ, मतलब ये आधा हुआ ना, तो that is that is equal to कितना, थर्टी मिनट्स, थर्टी मिनट्स। तो option B is the right answer. तो आई होप ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी, बहुत मजे से और बहुत इजी तरीके से मैंने आप लोगों को ये एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। Next, when it is known in the Indian standard meridian what would be the 120 degree. तो ये मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं यहाँ पे, हालांकि इसका आंसर दे दिया है। ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, ये आप खुद करोगे, ठीक है। ये आपको होमवर्क है आज का, और आप कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के इसका आंसर बताओगे और एक्सप्लेनेशन पूरी दोगे मुझे, जैसे मैंने आपको ऊपर एक्सप्लेन किया, ठीक है। उसके बाद है आपका, if sun rises in the Tirap in Arunachal Pradesh at 5 AM, then the rises in Gujarat, Kandla in Gujarat, the sun will rise. अच्छा, ये भी जो है वो कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, बोलता है कि 5 AM पे गुजरात पे कितना होगा, 5 AM गुजरात पे कितना होगा हमारा, सनराइज होगी हमारी अर्थ की, ठीक है, सनराइज होगी। तो बताओ भाई जो कांडला गुजरात है वहां पे सनराइज कितनी होगी। तो मैं आपको एक बार फिर रिमाइंड करा देता हूं, 82.5 डिग्री ईस्ट हमारा लॉन्गिट्यूड है Indian Standard Time का, इंडियन स्टैंडर्ड प्राइम मेरिडियन, हमारा जो प्राइम मेरिडियन है 82.5 डिग्री है, 82.5 डिग्री पे। बोलता है मान लो 82.5 डिग्री पे अरुणाचल प्रदेश में ये पाँच फाइव ए एम था, तो then what at what time will the sun rise in Gujarat. तो सनराइज नहीं, मेरे हिसाब से ये सेट uh, सेट कब करेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आप कीजिएगा क्योंकि ये भी सिमिलर uh, है, इसी से मिलता जुलता है, तो ये भी आई होप आप आप खुद से कर लोगे, ठीक है। बाकी अगर आपको नहीं आता है तो then will clear in the next video. तो standard time meridian of 82 passes through the following towns, कौन कौन से टाउन है, ये चीज मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, इलाहाबाद, प्रयागराज, ठीक है, मिर्जापुर से हमारा जो है वो स्टैंडर्ड मेरिडियन इंडियन लॉन्गिट्यूड जो है वो पास पास करता है, ठीक है। अच्छा, जो हमारा Indian Standard Time का जो प्राइम मेरिडियन है वो किस किस से जो है वो, अभी मैंने आपको याद होगा लास्ट वीडियो में मैंने ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बारे में भी पढ़ाया था आपको। तो Indian standard time time meridian जो है वो किस किस से पास नहीं होता है, तो यहाँ पे देखिए ए बी सी और डी, ऑप्शन सी महाराष्ट्र से जो है वो पास नहीं होता है, ठीक है। यूपी मैंने आपको बताया था, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़, ये चीज मैंने आपको बताई थी। तो महाराष्ट्र से जो है वो पास ये नहीं होता है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है।
The standard time is taken from which of the following, तो ये आपका जो है वो इलाहाबाद, इलाहाबाद मैंने आपको पहले ही बताया, मिर्जापुर, प्रयागराज, प्रयागराज इलाहाबाद से जो ये हमारा Indian Standard Time है उसको लिया गया है इलाहाबाद सिटी से, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट है और काफी इजी क्वेश्चन था ये, ठीक है। Next question, next question, which one of the following longitudes is known as Indian, known as standard meridian in India? तो ये चीज मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दी, इसको मैंने पूरा अच्छी तरह से आपको एक्सप्लेन कर दिया ऑलरेडी ऊपर, तो ये चीज जो है वो इसको भी कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, अपने नोट्स में ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कंसिडर करना है आपने। Longitude of Jabalpur location is between those of Indore and Bhopal. Longitude of Aurangabad is location between uh, Vadodara and Pune. Bangalore is situated more than more southern ward than Chennai. Which one of the following statement is correct? देखो यार यहाँ पे ये जो पहली और पहली स्टेटमेंट ये गलत है और दूसरी और तीसरी जो है वो स्टेटमेंट ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है कि जो लैटिट्यूड है औरंगाबाद का, जो लैटिट्यूड है वो किसका लोकेशन इज बिटवीन किसके और वडोदरा पुणे के बीच में, और दूसरा बोल रहा है कि बेंगलोर सिचुएटेड है किस पे, सदर्न मोस्ट चेन्नई के। उसके बाद है next question, how how much is the time difference between Indian Standard Time and Greenwich Mean Time. ये भी जो है वो आप, let me change the colour of my pen यहाँ पे, ओके सो असल में ये जो दोस्तों पहली बात तो मैं आपको ये चीज बता दूं कि जो ग्रीनविच मीन टाइम होता है, जीएमटी इसको बोलते हैं। ग्रीनविच मीन टाइम का मतलब ये होता है ये एक टाइम जोन करता है, ये अर्थ के ग्रीनविच मेरिडियन टाइम को पास करता है, ठीक है, ये कवर करता है। ये क्या करता है, जो टाइम जोन होता है, ये एक टाइम जोन होता है जो कवर करता है, कवर्स किसको कवर करता है, Greenwich meridian line, Greenwich meridian line को कवर करता है। और ये रन, ये लाइन जो है वो रन करती है थ्रू ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी लंदन। तो ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी लंदन से ये पास करती है दोस्तों, याद रखिएगा ये कहाँ पे है, इंग्लैंड में, ठीक है, इंग्लैंड में ये पास करती है। तो ग्रीनविच मीन टाइम को क्रिएट किया गया था साल 1884 में, काफी इंपॉर्टेंट जो है वो ये फैक्ट है, ठीक है, बाय द बाय ग्रीनविच, ठीक है। तो उस टाइम पे बोलता है कि ये क्या होता है कि ये यूज किया जाता है, it was use as a time zone for ships at sea. तो समंदरों के, समंदरों के लिए जो है वो समंदर में शिप्स के लिए पहले ये यूज किया जाता था।
उसके बाद बोलता है ये क्या करता है, अब ये कुछ आ, बोलता है जो जीएमटी है ना, ये नाम UTC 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 plus zero zero point zero zero ये यूज करता है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। तो ये रहा आपका ग्रीनविच मीन टाइम के बारे में। तो उसके बाद बोलता है कि टाइम डिफरेंस कितना होता है यार ग्रीनविच मीन टाइम के बीच में, और मतलब एक तो आ गया ना जीएमटी, जीएमटी, दूसरा आ गया आपका, दूसरा आ गया आपका Indian Standard Time. अब मैं थोड़ा और प्रिसाइजली आपको ग्रीनविच मीन टाइम को एक्सप्लेन करता हूँ। असल में अगर सिंपल लैंग्वेज में समझा जाए, लेमन लैंग्वेज में इसको समझा जाए, तो बोलता है ग्रीनविच मीन टाइम एक ईयरली एवरेज होती है किस चीज की, टाइम की, या मतलब हर दिन की जब सन क्रॉस करता है प्राइम प्राइम मेरिडियन से। जो मैंने अभी आपको नाम बताया रॉयल ऑब्जर्वेटरी लंदन से जब वो गुजर के जाता है और उसकी ओवरऑल साल की एवरेज को नाम क्या दिया गया है, ग्रीनविच मीन टाइम। तभी मीन कहा है, मीन का मतलब क्या हुआ, ये एवरेज है, ठीक है। तो मीन टाइम जो है वो क्लॉक टाइम क्लॉक टाइम भी इसे जो है वो कहा जाता है। तो ये आ गया ग्रीनविच मीन टाइम के बारे में, ठीक है। और उसके बाद अगर मैं कुछ और चीजें बताऊं आपको तो 1884 ऑनवर्ड्स ग्रीनविच मीन टाइम को अब आ, मतलब फिर क्या किया गया है, standard as as civil standard of civil time कहा जाने लगा, ठीक है। ये चीज इसके बारे में। अब बोल रहा है कि इनका टाइम डिफरेंस कितना है, ग्रीनविच टाइम और Indian Standard Time का साढ़े पांच घंटे का टाइम डिफरेंस है। ये भी एक फैक्चुअल, आप इसे चाहे तो कंसेप्चुअली भी याद रखें और चाहे तो आप इसे रट्टा मार के भी याद रख सकते हैं। अब बोलता है यहाँ पे ग्रीनविच मीन टाइम क्या है, बोलता है ये चीज मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दी। और ये बोलता है कि लॉन्गिट्यूड जो है वो हमारे इंडिया का पांच घंटे thirty minute ahead of GMT है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारे इंडिया में बारह बज गए हैं, ट्वेल्व जीरो जीरो पीएम है, तो सॉरी माफ कीजिएगा, ट्वेल्व जीरो जीरो पीएम है ग्रीनविच मीन टाइम के अकॉर्डिंग, तो हमारे Indian Standard Time के अकॉर्डिंग कितना होगा, फाइव थर्टी पीएम होगा। आपको ये चीज तो पता होगी भाई कि टाइम डिफरेंस होता है, हर एक कंट्री में अलग अलग टाइम होता है। इनफैक्ट स्टेट्स में जब मैंने अब अब आप खुद सोचो कि हमारे इंडिया की ईस्टर्न मोस्ट विलेज और वेस्टर्न मोस्ट विलेज के बीच में अगर दो घंटे का डिफरेंस है, तो खुद सोचो आप अगर दूसरी कंट्री होगी कोई तो वहां पे कितना टाइम डिफरेंस होगा। अभी मान लो, अभी मैं अगर रशिया की बात करूं, ठीक है, तो रशिया की अगर मैं बात करूं तो रशिया, रशिया मॉस्को हमारा, हमारे इंडिया से, क्योंकि अब रशिया में काफी ज्यादा बहुत सारे टाइम डिफरेंसेस हैं, मतलब वो अलग-अलग स्टैंडर्ड टाइम्स यूज करते हैं। तो अगर मैं मॉस्को की बात करूं, ठीक है, फॉर एग्जांपल मॉस्को जो है वो, मॉस्को में अभी 6:12 के अराउंड 12 पीएम हो रहा है और यहाँ पे हमारे इंडिया में कितना हो रहा है, 8:42 पीएम। तो यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं लगभग कोई साढ़े तीन, three hours thirty minute, thirty plus minute का जो है वो डिफरेंस है रशिया और इंडिया, मतलब रशिया मॉस्को और इंडिया के टाइम जोन के बीच में। तो आई होप आपको मेरी बात समझ आ गई होगी कि मैं क्या चीज़ आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ जो है वो इसके बारे में आ गई। नेक्स्ट, अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट टॉपिक, इस पे भी क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है आपका, Extreme Points है, ठीक है। अब हमारा जो प्यारा भारत देश है, हमारे प्यारे भारत देश की मैं एक बार थोड़ी यहाँ पे रफ मैप बनाने की कोशिश करता हूँ। Let me just make the map of my lovely Bharat. ये नीचे चला गया, ठीक है, ये इस तरह से, ये आ गया ऐसे, ये इस तरह से, ये ऐसे इसके साथ, तो ये आ गया नीचे। अब देखो ये आ गया नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट, ये आ गया आपका ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट, ये आ गया आपका वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट और ये आ गया सदर्न मोस्ट पॉइंट। बोलता है हमारे जो इंडिया का नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है वो कितना है, वो कौन सा है, ये यहाँ पे इन्होंने गलत लिखा है। It is not northern most, it is eastern most. यहाँ पे ईस्टर्न मोस्ट, ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट हमारे इंडिया का कौन सा है, अरुणाचल प्रदेश। Kibithu, Kibithu, K I B I T H U, Kibithu Arunachal Pradesh, Kibithu Arunachal Pradesh में जो है वो लोकेट करता है, ठीक है। और इसका लैटिट्यूड 29 डिग्री 03 मिनट का जो है वो यहाँ पे है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो दोस्तों Kibithu is the closest to, अच्छा ये इंडो चाइना, ये इंडिया है दोस्तों, और इंडिया और चाइना बॉर्डर के किस क्लोजेस्ट जो है वो ये किबिथू है, ठीक है।
ओके, ये आ गया इसके बारे में। उसके बाद सदर्न मोस्ट पॉइंट, तो ये सदर्न मोस्ट है हमारा ग्रेट निकोबार आइलैंड, यहाँ पे याद रखिएगा इसका जो लैटिट्यूड है ये यहाँ पे इस तरह से है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, ये भी कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है डायरेक्टली, ठीक है, फैक्चुअल क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। Western most point, western most point, point हमारे इंडिया का कौन सा है, तो वो आपको पता है कि वो गोहार मोटा है, ठीक है, गोहार मोटा राजस्थान में है, सॉरी गुजरात में है, माफ कीजिएगा, कच्छ डिस्ट्रिक्ट गुजरात में है। और इसका यहाँ पे स्टैंडर्ड मेरिडियन भी आप देख सकते हैं। ये western most point of India है, India is located in the located near the border with Pakistan. उसके बाद eastern most point, eastern most point ये आ गया हमारा, ये तो इन्होंने यही रिपीट किया ना। तो जो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है दोस्तों, नॉर्दर्न नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट, तो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट हमारे इंडिया का कौन सा है, इंदिरा, इंदिरा कोल, इंदिरा कोल, ओके। तो इंदिरा कोल ये कहाँ पे है, ये सियाचिन ग्लेशियर में है, हमारे इंडिया के काराकोरम रेंजेस में है। तो ये जो कोल है ये यहाँ पे प्रेजेंट है। अब यहाँ पे मैंने आपको एक चीज सदर्न मोस्ट पॉइंट बताया था आपका, वो तो आ गया ना, southern point, southern most point of India, southern most point of India. तो यहाँ पे इन्होंने कहा है ना कि भाई वो कहाँ पे है, वो हमारा अंडमान निकोबार आइलैंड के ग्रेट निकोबार आइलैंड में इंदिरा पॉइंट है, ठीक है। ये चीज आपको मैंने ऑलरेडी बता दी है, ठीक है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब, अब इसी के रिलेटेड जो है वो हम थोड़े क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। The southern most point of Indira of India, Indira point is in कहाँ पे है, तो भाई ये चीज मैंने आपको ऑलरेडी बता दी, सदर्न मोस्ट पॉइंट जो है वो कहाँ पे है इसका, ये ग्रेट निकोबार आइलैंड में है, ठीक है, ग्रेट निकोबार आइलैंड है, ओके। तो where is the southern most point of India located, तो ये बस ये वही जो है वो अच्छा इंडिया का ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। Name of the Indian place where Bay of Bengal, Arabian Sea and Indian continent meet. तो कहाँ पे मिलता है place of India where Bay of Bengal, Arabian Sea and Indian Ocean meet, तो कहाँ पे मीट करता है, ये ऑप्शन आपका आ जाता है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए कन्याकुमारी में, ठीक है। तो Kanyakumari is the Right answer. Southern most point of India का क्या है? इंदिरा पॉइंट। ये चीज तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी, तो no need to waste time on this. Western most का जो पॉइंट है हमारा इंडिया का, इसका मेरिडियन याद रखिएगा 68.7 डिग्री ईस्ट जो है वो यहाँ पे इसका ये है। अब उसके बाद बोल रहा है कि बोलता है which one of the following pair of the state India indicate eastern most and western most point. अब ईस्टर्न और वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट पूछा है, तो भाई अरुणाचल प्रदेश और गुजरात, आपको ये चीज भी पता है, काफी बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। तो अब हम सीधा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। अब हम आ, क्योंकि ये चीज हमने डिस्कस कर ली, तो अब हम बॉर्डरिंग बॉर्डरिंग कंट्रीज पर डिस्कस करते हैं। देखो यार, हमारी जो कंट्री है इंडिया, हमारा प्यारा भारत देश, हमारा भारत के जो Neighbouring Countries हैं उनमें से पाकिस्तान है पहला, और पाकिस्तान और इंडिया के बीच के जो बॉर्डर को हम क्या बोलते हैं, एलओसी एलओसी <laughs> बोलते हैं, that is line of control, ठीक है, वो एक इंटरनेशनल बॉर्डर है। तो कॉम्प्लेक्स रिलेशन और इश्यूज के साथ चलते चलते हमारे इंडिया का टेंशन जो है वो चलती रहती है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें चाइना की, तो चाइना ये ये भी हमारे इंडिया का नेबर साथ भी हमारा बॉर्डर शेयर्ड है। और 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 दूसरी चीज ये दूसरी चीज ये दोस्तों, दूसरी चीज ये कि जो चाइना है, चाइना और इंडिया के बीच के बॉर्डर का नाम क्या है? चाइना और इंडिया के बीच के बॉर्डर का नाम एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है। उसके नेपाल, नेपाल बोलता है, नेपाल जो है वो इसका बॉर्डर किसके साथ? सिक्किम है, वेस्ट बंगाल के साथ, बिहार, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के साथ। यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार और पांच, पांच स्टेट्स के साथ ये बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है, इसे नेपाल। उसके बाद भूटान है, भूटान की कैपिटल क्या है दोस्तों? भूटान की कैपिटल है आपकी कितनी, क्या है आपकी? Thimphu, T H I M P U, Thimphu जो है वो भूटान की कैपिटल है। तो बॉर्डर किसके साथ शेयर होती है? नेपाल की सिक्किम के साथ, वेस्ट बंगाल और आसाम के साथ शेयर होती है, ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सॉरी नेक्स्ट है आपका बांग्लादेश। तो बांग्लादेश और इंडिया के बीच का यहाँ पे आप देखिए कौन कौन सी स्टेट किस किस कौन कौन सी स्टेट शेयर करती है, वेस्ट बंगाल, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। तो ये बोलता है लिबरेशन वॉर ऑफ बांग्लादेश 1971 से, अब जब बांग्लादेश को पाकिस्तान से, वेस्ट पाकिस्तान से आजाद, पहले बांग्लादेश को ईस्ट पाकिस्तान कहा जाता था, ठीक है, और पाकिस्तान जो प्रेजेंट का है इसे, सॉरी माफ कीजिएगा, वेस्ट पाकिस्तान कहा जाता था, बांग्ला नहीं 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 ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट वेस्ट पाकिस्तान आज के प्रेजेंट पाकिस्तान को कहा जाता है। बोलता है फिर पाकिस्तान से छुटकारा जो है वो इनको मिला था कब? 1971 में, जब बांग्लादेश लिबरेशन वॉर हुआ था, जिसमें इंडिया ने मेजर रोल प्ले किया था। उसके बाद है म्यांमार। म्यांमार बोलता है कि इसकी कैपिटल कहाँ क्या है, नाइफिडाओ में, नाइफिडाओ में याद रखिएगा। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम इसकी नेबरिंग स्टेट्स हैं। बोलता है ये काफी ज्यादा, काफी कम माना जाता है, लेस, वेरी लेस नोन, ठीक है, other neighbours. India and Myanmar का जो ट्रेड वगैरह जो वो उसके लिए भी काफी ज्यादा वो देखा जाता है। उसके बाद है आपका श्रीलंका। तो श्रीलंका श्रीलंका क्या है, मैरीटाइम बाउंड्री है हमारी, इसकी कैपिटल है कोलंबो। तो across the Palk Strait and Gulf of Mannar, Gulf of Mannar जो है वो गल्फ ऑफ मनार और पाक स्ट्रेट के बीच में हमारे इंडिया के श्रीलंका के साथ जो है वो क्या है, रिलेशन है। ओके, नाउ अब हम कुछ MCQs करते हैं। Indian states bordering Bangladesh are, तो अभी मैंने आपको बताया भाई इंडियन स्टेट कौन कौन सी जो है वो बॉर्डर करती है बांग्लादेश को, तो option C is the right answer. यहाँ पे देखिए option C is the right answer. ये आप देखिए मेघालय, आसाम, वेस्ट बंगाल एंड त्रिपुरा। तो त्रिपुरा, मेघालय, वेस्ट बंगाल और आसाम के का जो है वो यहाँ पे ये है। Which one of the following states does not form border with Bangladesh? Bangladesh के साथ कौन सी स्टेट बॉर्डर नहीं बनाती है? मणिपुर पे। याद रखिएगा ये रट्टे से याद रखना है भाई, या मैप से, मैप्स पे देख देख के भी आप इसे याद रख सकते हैं, ठीक है। कौन सी ऐसी स्टेट है जो भूटान के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करती है? तो यहाँ पे आप देखिए मेघालय जो है वो भूटान के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करती है। Okay, next question, next question है आपका, which state of India has borders with namely countries Nepal, Bhutan and China? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी सिक्किम। बोलता है कि सिक्किम का रिलेशन बॉर्डर किसके साथ शेयर्ड है? नेपाल के साथ भी, भूटान के साथ भी और चाइना के साथ भी, ठीक है। तो सिक्किम एक ऐसी इकलौती स्टेट है हमारे इंडिया की जिसके तीन कंट्रीज के साथ बॉर्डर शेयर किए हुए हैं, शेयर कर रखे हैं। Okay, which one of the following Indian state shares maximum boundary with Myanmar? तो ये देखो म्यांमार के साथ मैक्सिमम बाउंड्री शेयर करता है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। उसके बाद next question, which one of the following Indian state do not have common border with Myanmar? तो option A is the Assam. Assam का कोई भी म्यांमार के साथ कॉमन स्टेट और बॉर्डर नहीं है, क्योंकि आसाम जो है वो रिलेटिवली दोस्तों आप देखेंगे तो अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के नीचे है, मतलब बीच में है काइंड ऑफ। तो आसाम के नीचे जो है वो आपका मणिपुर आता है, मिजोरम आता है, फिर त्रिपुरा आता है। तो मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, उसके नीचे फिर आता है म्यांमार।
इंटरनेशनल कौन सी ऐसी स्टेट है जिसका इंटरनेशनल बाउंड्री है तीनों साइड से? तो option C is the Tripura. अब यहाँ पे याद रखिएगा ट्राई, ट्राई का मतलब क्या हुआ? तीन, तो तीन क्या है इसकी? तीन इंटरनेशनल बाउंड्रीज इसके तीनों साइड से हैं, याद रखिएगा। ये ये भी एक ट्रिक है इसको याद रखने की। The group of Indian states neighbouring Nepal is option B, option B is the Sikkim Bihar, ठीक है। कौन सी ऐसी स्टेट है जो बांग्ला जो पाकिस्तान के साथ बाउंड्री शेयर करती है? तो भाई ये चीज आपको पता है, पंजाब, जम्मू एंड कश्मीर, राजस्थान और गुजरात, ठीक है। Which of the following state do not form boundary with Bangladesh? कौन सी ऐसी स्टेट है जो बांग्लादेश के साथ बाउंड्री नहीं बनाती है? तो option B is the right answer. ये चीज, ये क्वेश्चंस हमने ऑलरेडी पहले भी डिस्कस किए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका डूरंड लाइन डिमार्केटेड। ये डूरंड लाइन किसके बीच में है? इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में है, ठीक है, याद रखिएगा। The boundary between India and Pakistan was demarcated by किसने? रेड क्लिफ लाइन। तो रेड क्लिफ लाइन इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, ठीक है, तो Radcliffe line, okay. Radcliffe line क्या है भाई साहब? ये तो मैंने आपको अभी बताया यार, क्या है ये? इंडिया और पाकिस्तान के बीच की बॉर्डर को जो है वो रेड क्लिफ लाइन बोलते हैं। कौन सी ऐसी स्टेट है जो सेपरेट करती है इंडिया को श्रीलंका के साथ? तो वो है आपकी पाक स्ट्रेट बे। तो पाक स्ट्रेट इंडिया को श्रीलंका के साथ जो है वो सेपरेट करती है। तो ये थे कुछ क्वेश्चन आज के। ये पीडीएफ आपको दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं, हमने बहुत सारे ऐसे आपके लिए फ्री इनिशिएटिव शेयर किए हैं। यहाँ पे आपकी थ्योरी और MCQs चलेंगे, आपकी क्लासेस forester की बात हो या आपके कांस्टेबल की बात हो या फिर जेकेपीएसआई या फिर नायब तहसीलदार की बात क्यों ना हो, सबके लिए आपको जो है वो हेल्प करेगा। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, हमें भी मोटिवेशन मिलती है भाई जब आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, तो हमारी इस सीरीज़ को सक्सेसफुल बनाएं। तो चलिए अभी के लिए इस वीडियो को यहीं तक जो है वो यहीं पे कंक्लूड करते हैं। उम्मीद करता हूँ उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने इस सेशन को एंजॉय किया होगा। बाकी आपका कोई भी किसी भी तरह का कोई डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप हमारे साथ डिस्कस कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।